ओके, अब दिया हुआ जो इन्फेक्टिविटी होती है हेपेटाइटिस बी वायरस की, पेशेंट का अगर इस हेपेटाइटिस बी वायरस से इन्फेक्टेड अगर एक पेशेंट आया है तो उसकी जो सीरोलॉजी होती है उस पर हमें ई एंटीजन पॉजिटिव नज़र आता है और ई एंटीबॉडीज़ नेगेटिव नज़र आती हैं। Infectivity of the hepatitis B वाले पेशेंट के अंदर कि जब वो इन्फेक्टिव स्टेज के अंदर होगा तो उसकी ई एंटीजन पॉजिटिव होगा और ई एंटीबॉडीज़ उसकी नेगेटिव होंगी सीरोलॉजी पे। अब इसकी पांच स्टेजेस होती हैं हेपेटाइटिस बी वायरस की और उनके अलग अलग टेस्ट होते हैं। सबसे पहले जब आपको एक्यूट इन्फेक्शन होगी तो आपका सरफेस एंटीजन भी पॉजिटिव होगा, ई एंटीजन भी पॉजिटिव होगा और आपकी कोर एंटीबॉडीज़ में आईजीएम पॉजिटिव होती है, लेकिन आपकी जो एंटी सरफेस एंटीबॉडीज़ होती हैं वो नेगेटिव होती हैं। जब क्रॉनिक इन्फेक्शन होती है तब भी आपका surface antigen, E antigen positive होता है और आपकी जो कोर एंटीबॉडीज़ होती हैं वो पॉजिटिव होती हैं, लेकिन क्रॉनिक इन्फेक्शन में आईजीजी पॉजिटिव होती है और आपका जो सरफेस एंटीबॉडीज़ होती हैं वो नेगेटिव ही होती हैं। जब आपकी पहले प्रीवियस इन्फेक्शन हुई और आप उससे इम्यून हो गए तो आपके सरफेस एंटीजन भी नेगेटिव होगा, ई एंटीजन भी नेगेटिव होगा और आपकी एंटी कोर एंटीबॉडीज़ जो हैं वो भी आपकी नेगेटिव होगी, वो आपकी पॉजिटिव होंगी और आपका जो है वो एंटी सरफेस एंटीबॉडीज़ भी पॉजिटिव होंगी। कोर एंटीबॉडीज़ जब एक दफ़ा इन्फेक्शन हो जाती है तो आपकी कोर एंटीबॉडीज़ पॉजिटिव हो जाती हैं, तो एंटी सरफेस एंटीबॉडीज़ भी पॉजिटिव हो जाएंगी। एंटी सरफेस एंटीबॉडीज़ पॉजिटिव होने का मतलब ये होता है कि अब वो उसको इम्यूनिटी उसने डेवलप कर ली है। अब जब आप वैक्सीनेशन कराते हो तो वैक्सीनेशन में आपके सारे एंटीजन्स भी नेगेटिव होंगे, सारी एंटीबॉडीज़ भी नेगेटिव होंगी, सिर्फ और सिर्फ सरफेस एंटीबॉडीज़ जो है वो पॉजिटिव होगी क्योंकि वो वैक्सीनेशन को शो करती है, वो इम्यूनिटी को शो करती है। तो आपका सरफेस एंटीजन भी नेगेटिव होगा, ई एंटीजन भी नेगेटिव होगा, कोर एंटीबॉडी भी नेगेटिव होगी, जो आपकी सिर्फ सरफेस एंटीबॉडी है ना वो पॉजिटिव होगी। और विंडो पीरियड के अंदर सरफेस एंटीजन भी नेगेटिव होता है, कोर एंटीजन भी नेगेटिव होता है, आपकी कोर एंटीबॉडीज़ पॉजिटिव होती हैं, ई एंटीजन भी नेगेटिव होता है, सरफेस एंटीजन भी नेगेटिव होता है, लेकिन कोर एंटीबॉडीज़ पॉजिटिव होती हैं और आपका जो सरफेस एंटीबॉडीज़ हैं वो भी नेगेटिव होती हैं। विंडो पीरियड के अंदर सिर्फ और सिर्फ आपकी कोर एंटीबॉडीज़ पॉजिटिव होती हैं और वो भी आईजीएम होती है, और जो आपकी एंटी सरफेस एंटीबॉडीज़ है वो आपकी इम्यूनिटी को शो करती है। तो इसलिए जब आपको एक एक दफ़ा जब आपको हेपेटाइटिस बी वायरस की इन्फेक्शन हो जाए उसके बाद जब आप इम्यून हो जाते हो तो आपकी सरफेस एंटीबॉडीज़ आ जाती हैं, या अगर आपने वैक्सीनेशन कराई होगी हेपेटाइटिस बी की तो तब भी आपकी सरफेस एंटीबॉडीज़ पॉजिटिव हो जाती हैं। अब यहाँ पे दिया हुआ है कि अगर ऐसा पेशेंट है जिसकी आईजीएम पॉजिटिव आ रही है, आईजीएम पॉजिटिव आने का मतलब ये है कि उसकी कोर आईजीएम पॉजिटिव है तो उसको एक्यूट इन्फेक्शन हुई हुई है, और ई एंटीजन भी पॉजिटिव है और साथ उसका सरफेस एंटीजन भी पॉजिटिव है, तो एक्यूट हेपेटाइटिस बी उसको हुआ हुआ है। एक पेशेंट आया जिसको हेपेटाइटिस बी की इन्फेक्शन हुई हुई है और उसकी सरफेस एंटीजन उसका पॉजिटिव है और ई एंटीजन भी उसका पॉजिटिव है, और साथ हमें जो है ना वो सरफेस एंटीबॉडीज़ आईजीएम पॉजिटिव हमें मिल रही है कि जो कोर एंटीबॉडी है, कोर एंटीबॉडी सॉरी उसकी पॉजिटिव है। अगर कोर एंटीबॉडी आपकी पॉजिटिव होगी तो उसको एक्यूट हेपेटाइटिस होगा।
एक पेशेंट है जो डायग्नोज हुआ है हेपेटाइटिस के लिए और हाई ट्रांसमिशन इन्फेक्शन कब होती है? जब आपका ई एंटीजन पॉजिटिव होता है लेकिन आपकी ई एंटीबॉडी नेगेटिव होती है। इन्फ्लामेशन होती है आपके पोर्टल ट्राइड्स की, स्पिल करती है आपके एडजेसेंट लोब्यूल्स के अंदर, बैंड्स ऑफ इन्फ्लामेशन होते हैं जो एक्सटेंड कर रहे होते हैं पोर्टल एरियाज के और टर्मिनल हेपेटिक वेन के दरमियान में, और साथ हमें लिवर नेक्रोसिस भी मिलती है। तो हमें ये क्रॉनिक एक्यूट इन्फेक्शन जब होती है, क्रॉनिक एक्यूट हेपेटाइटिस के अंदर ये वाली पिक्चर हमें मिलती है। 44 ईयर ओल्ड मेल था, मेडिकल टेक्नीशियन है, उसको मलेज हुआ है, फटीग हो रही है और हिस्ट्री है जॉन्डिस की। 10 साल पहले उसको यरकान हुआ था, जॉन्डिस हुआ था। एल एफ टीज उसमें उसका ए एल टी वन फोर्टी है, A S T one thirty seven है, टोटल बिलीरुबिन उसका 1.8 है, डायरेक्ट बिलीरुबिन उसका 0.8 है। फर्दर इन्वेस्टिगेशन कराई तो हमें फाइब्रोसिस मिल रही है, साथ आपका जो लैमिना ऑफ द हेपेटोसाइट्स की डिस्ट्रक्शन हुई हुई है, फाइब्रोसिस हो रही है, हेपेटोसेलुलर बलूनिंग हो रही है, इन्फ्लामेशन होगी आपके ट्राइड्स की। तो कौन सा टेस्ट होगा जिससे ये होगा? तो उसमें हम सरफेस एंटीजन कराएंगे, ठीक है। हेपेटाइटिस बी वायरस का सरफेस एंटीजन हम कराएंगे। जब आपका सरफेस एंटीजन पॉजिटिव होता है तो वो इंडिकेट करता है कि बहुत हाई इंसिडेंस है क्रॉनिक हेपेटाइटिस की, ठीक है। क्रॉनिक हेपेटाइटिस बी के अंदर आपका सरफेस एंटीजन पॉजिटिव हो जाता है, ठीक है। सरफेस एंटीजन आपका पॉजिटिव होता है क्रॉनिक हेपेटाइटिस बी के अंदर। जो कॉमन कॉज है हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा की पाकिस्तान के अंदर वो हेपेटाइटिस सी है। पाकिस्तान के अंदर हेपेटाइटिस सी की वजह से हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा होता है और वैसे ओवरऑल हेपेटाइटिस बी की वजह से हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा होता है। जो थर्ड मोस्ट कॉमन कॉज है कैंसर की वर्ल्ड वाइड, तीसरा जो सबसे ज़्यादा कॉमन कैंसर है वो लिवर का कैंसर है। क्रॉनिक हेपेटाइटिस बी भी कॉमन कॉज है हेपेटाइटिस सी की वर्ल्ड वाइड। अगर वर्ल्ड वाइड पूछा होगा तो हमने क्रॉनिक हेपेटाइटिस बी की वजह से हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा होता है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर हेपेटाइटिस सी की वजह से हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा होता है। जो क्रॉनिक हेपेटाइटिस सी होता है मोस्ट कॉमन कॉज है यूरोप के अंदर भी और पाकिस्तान के अंदर भी। अदर रिस्क फैक्टर्स में आते हैं जिनकी वजह से हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा हो सकता है, alcoholic liver disease, non alcoholic fatty liver disease की वजह से भी, ऑटोइम्यून डिजीज़ के अंदर, हीमोक्रोमाटोसिस के अंदर, अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन की डेफिशिएंसी की वजह से, विल्सन डिजीज़ में या कार्सिनोजेंस में एफ्लाटॉक्सिन्स जो कि एस्परजिलस से आते हैं हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा कराते हैं। एफ्लाटॉक्सिन बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यू कि एफ्लाटॉक्सिन की वजह से भी हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा होता है और वो एस्परजिलस से आता है। फाइंडिंग्स में हमें जॉन्डिस मिलता है, टेंडर हिपैटोमेगैली होती है, एसाइटीज होती है, पॉलीसाइथीमिया होता है, एनोरेक्सिया होता है, भूख नहीं लगती है, आपके ब्लड सेल्स ज़्यादा हो जाते हैं, पॉलीसाइथीमिया होता है, एसाइटीज हो जाएगा, एब्डोमिनल में, में जो वाटर एक्युमुलेशन हो जाती है, एसाइटीज डेवलप हो जाएगी, फ्लूइड हो जाता है एब्डोमेन के अंदर और टेंडर हिपैटोमेगैली होती है, साथ जॉन्डिस होगा। स्प्रेड करता है, ब्लड के थ्रू स्प्रेड करता है लिवर कैंसर। इसमें डायग्नोसिस में हमें अल्फा फीटो प्रोटीन्स के लेवल ज़्यादा मिलते हैं और जब हम अल्ट्रासाउंड कराते हैं तो हमें नजर आता है, या फिर हम सी टी स्कैन या फिर एम आर आई कराते हैं, कंट्रास्ट इनहेंस सी टी स्कैन या एम आर आई कराएंगे या फिर और अल्टीमेटली हम बायोप्सी लेते हैं। जो मोस्ट कॉमन कॉज है फैटी लिवर की पाकिस्तान के अंदर वो इंक्रीज फैटी फूड इंटेक है। फैटी फूड ज़्यादा लेने की वजह से पाकिस्तान के अंदर लिवर फैटी लिवर डिजीज़ कॉमन है। जो मोस्ट कॉमन कॉज है फैटी लिवर क्वाशियोरकोर के अंदर वो प्रोटीन डेफिशिएंसी है। क्वाशियोरकोर वाले पेशेंट्स के अंदर प्रोटीन डेफिशिएंसी की वजह से फैटी लिवर हो जाता है। पाकिस्तान के अंदर सबसे कॉमन कॉज जो है वो इंक्रीज फैटी फूड है। प्रीवियसली एक अल्कोहलिक पेशेंट था, उसको सिरोसिस डेवलप हो गई, कोई रीसेंट हिस्ट्री नहीं है कि उसने अल्कोहल कंजम्पशन की थी। The patient is at risk of hepatocellular carcinoma. Alcohol की वजह से भी हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा आ सकता है। जो मोस्ट कॉमन हेपेटिक मैलिग्नेंसी है वो मेटास्टेसिस टू द लिवर है, ठीक है। लिवर के अंदर सबसे ज़्यादा जो कॉमन कैंसर होता है वो मेटास्टेसिस होती है कि कहीं और का कैंसर होता है और फिर वो लिवर तक फैल जाता है। तो सबसे ज़्यादा जो कॉमन हेपेटिक मैलिग्नेंसी है वो मेटास्टेसिस टू लिवर है। फार्मर को अगर हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा होगा तो उसकी वजह जो होगी वो एफ्लाटॉक्सिन होगी, क्योंकि एस्परजिलस फंगस होती है वो अक्सर क्रॉप्स में होती है, तो उसकी वजह से एफ्लाटॉक्सिन की वजह से फार्मर्स में हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा होता है। एक पेशेंट आया है जिसको लिवर कैंसर है और हिस्ट्री है कि वो पाइप फैक्ट्री में काम कर रहा था, तो विनाइल क्लोराइड की वजह से भी हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा हो सकता है। ट्यूमर मार्कर हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा को अल्फा फीटो प्रोटीन्स होती हैं। कौन सी चीज़ होती है जो कि एफ्लाटॉक्सिन करा सकता है, हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा कराता है। अल्कोहलिक पेशेंट है, उसके एल एफ टीज बढ़े हुए हैं, उसका अल्फा फीटो प्रोटीन्स के लेवल भी ज़्यादा हुए हुए हैं, जो कि कैरेक्टरिस्टिक होता है हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा का। ओके, अब एक पेशेंट था, उसने कोई एक ड्रग ली है अपनी फिजिक को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, स्पोर्ट्स एक्टिविटी के लिए, और कुछ महीनों के बाद उसका हीमोग्लोबिन 19 हो गया, हेमाटोक्रिट उसका 50 हो गया, इक्टेरस हो गया, एक्नी, एजोस्पर्मिया हो गया। कौन सा ट्यूमर किस रिस्क पे होता है? हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा के रिस्क पे होता है। प्रीवियसली अल्कोहलिक पर्सन था, उसको सिरोसिस डेवलप हो गई, कोई हिस्ट्री नहीं है कि उसने रिसेंटली अल्कोहल नहीं लिया, लेकिन फिर भी वो रिस्क पे होता है हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा के। ओके, अब अगला एमसीक्यू में दिया हुआ है कि 44 ईयर ओल्ड मेल टेक्नी मेडिकल टेक्नीशियन है जिसको मलेज हो रहा है, फटीग हो रही है, जॉन्डिस की हिस्ट्री है, 10 साल पहले उसको जॉन्डिस हुआ था। एल एफ टीज उसके ए एल टी उसका 140 है, ए एस टी 137 है, टोटल बिलिरुबिन 1.8 है, डायरेक्ट बिलिरुबिन 0.8 है। फर्दर इन्वेस्टिगेशन की तो हमें फाइब्रोसिस मिल रही है, लैमिना ऑफ द हेपेटोसाइट्स की डिस्ट्रक्शन हुई हुई है, ठीक है, फाइब्रोसिस हुई हुई है, साथ हमें हेपेटोसाइट्स की डिस्ट्रक्शन मिल रही है, हेपेटोसेलुलर बलूनिंग हुई हुई है, इन्फ्लामेशन हो रही है आपके ट्राइड्स की। तो इस तरह के पेशेंट के अंदर हम surface antigen, hepatitis B virus surface antigen कराते हैं, क्योंकि क्रॉनिक हेपेटाइटिस बी को शो करती है ये वाली कंडीशन। काउंसिलमैन बॉडीज़ वायरल हेपेटाइटिस में होती हैं, मेलरी बॉडीज़ जो कि इंट्रासाइटोप्लाज्मिक इंक्लूजन्स होती हैं और जो सेंट्रीलोब्यूलर कंजेशन होती है वो अल्कोहलिक हेपेटाइटिस के अंदर होती है। अल्कोहल की वजह से आपकी सेंट्रीलोब्यूलर लोब्यूल्स के अराउंड कंजेशन हो जाती है, सेंट्रीलोब्यूलर कंजेशन होती है, साथ हमें मेलरी बॉडीज़ मिलती हैं जो इंट्रासाइटोप्लाज्मिक इंक्लूजन्स होती हैं। काउंसिलमैन बॉडीज़ हमें वायरल हेपेटाइटिस में मिलती हैं, बलूनिंग डीजनरेशन वायरल हेपेटाइटिस के अंदर होती है और फैटी लिवर डिजीज़ में होती है। इंटरलोब्यूलर डक्ट्स की जो इंजरी होती है वो पीवीसी प्राइमरी बिलरी सिरोसिस के अंदर, प्राइमरी बिलरी सिरोसिस के अंदर इंटरलोब्यूलर डक्ट्स की इंजरी हो जाती है। सार्कोइडोसिस के अंदर हमें ग्रैनुलोमास मिलते हैं। पेस मेल पीस पीस मील नेक्रोसिस जो होती है वायरल हेपेटाइटिस और प्राइमरी बिलरी सिरोसिस में होती है। पीस मील नेक्रोसिस पीबीसी के अंदर, प्राइमरी बिलरी सिरोसिस और वायरल हेपेटाइटिस में होती है। ऑटोइम्यून हेपेटाइटिस में हमें एंटी स्मूथ मसल एंटीबॉडीज़ मिलती हैं। एंटी स्मूथ मसल एंटीबॉडीज़ हमें मिलती हैं ऑटोइम्यून हेपेटाइटिस में।
एक अडल्ट था, उसने कंप्लेन किया है कि उसको डिस्पेप्सिया हुआ है, लॉस ऑफ एपेटाइट हो गई है, साथ उसकी अल्कोहलिक कंजम्पशन की हिस्ट्री थी। लिवर बायोप्सी के ऊपर हमें अल्कोहलिक लिवर डिजीज़ नजर आई। जो कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है बायोप्सी के ऊपर वो हमें मेलरी बॉडीज़ मिलती हैं अल्कोहलिक लिवर डिजीज़ में। एक अडल्ट मेल था जिसको हिस्ट्री थी अल्कोहल अब्यूज़ की, उसको डिस्पेप्सिया हुआ, लॉस ऑफ एपेटाइट हो गई, लिवर बायोप्सी के ऊपर हमें लिवर डिजीज़ मिली है और डायग्नोस्टिक फीचर्स का मेलरी बॉडीज़ होती हैं। फिफ्टी ईयर ओल्ड मेल है जिसको जॉन्डिस डेवलप हो गया है, ए एस टी उसका ज़्यादा हुआ हुआ है, लिवर बायोप्सी के ऊपर हमें प्रेजेंस ऑफ मेलरी बॉडीज़ मिल रही है। ये फाइंडिंग सजेस्टिव है अल्कोहलिक हेपेटाइटिस में। अल्कोहलिक हेपेटाइटिस में, अल्कोहलिक लिवर डिजीज़ में मेलरी बॉडीज़ हमें मिलती हैं। Forty year old alcoholic male है, इसकी लैब्स के अंदर ए एल पी के लेवल ज़्यादा हुए हुए हैं, बिलीरुबिन उसका ज़्यादा हुआ हुआ है, A L T was raised twice than normal. अब ए एल पी भी ज़्यादा, अल्कलाइन फॉस्फेटेज भी ज़्यादा है, बिलीरुबिन ज़्यादा है और ए एल टी जो है वो ट्वाइस से भी ज़्यादा ज़्यादा हुआ हुआ है और जी जी टी भी आपका रेज्ड है six times than normal. Microscopic findings हमें नजर आएगी piece meal necrosis. Piece meal necrosis हमने पढ़ा कि प्राइमरी बिलरी सिरोसिस में हमें मिलती है, जिसमें आपका ए एल पी भी ज़्यादा हो जाता है, बिलीरुबिन भी ज़्यादा हो जाता है, ए एल टी के लेवल्स आपके टू टाइम से भी ज़्यादा हो जाते हैं और जी जी टी आपका सिक्स टाइम से भी ज़्यादा हो गया है। तो प्राइमरी बिलरी सिरोसिस के अंदर पीस मील नेक्रोसिस मिलती है। Sixty year chronic alcoholic jaundice था जिसको क्रॉनिकली एनलार्ज उसका लिवर है, एल एफ टीज उसके डिरेंज्ड हो गए हैं और कंजेस्टेड नेक वेन्स हैं। सेंट्रीलोबुलर कंजेशन है, necrosis and early fibrosis. The cause of such histological findings are chronic alcoholism. अगर एक अल्कोहलिक जॉन्डिस्ड पेशेंट है, अल्कोहलिक अल्कोहल लेता है, जॉन्डिस उसको हुआ हुआ है, उसका लिवर बढ़ गया है, एल एफ टीज उसके ख़राब हो गए हैं, नेक वेन्स उसकी कंजेस्टेड हो गई हैं, सेंट्रीलोबुलर कंजेशन हो रही है। तो सेंट्रीलोबुलर कंजेशन में पढ़ा था कि अल्कोहल के अंदर होती है, अल्कोहलिक हेपेटाइटिस वाले पेशेंट्स में। नेक्रोसिस हो रही है, अर्ली फाइब्रोसिस है, तो हिस्टोलॉजिकल फाइंडिंग्स में लिवर जो है उसको क्रॉनिक अल्कोहलिज्म की फाइंडिंग्स आ रही हैं, क्रॉनिक अल्कोहलिज्म की। उसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है कि sixty two year old man है जो इमरजेंसी डिपार्टमेंट के अंदर आया है, डिसोरिएंटेड स्टेट के अंदर। फिजिकल एग्जामिनेशन के ऊपर हमें जॉन्डिस मिल रहा है, स्प्लीनोमेगैली मिल रही है, एसाइटीज मिल रही है, जो कि हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा की ही है कि उसमें जॉन्डिस भी होता है, सॉरी जॉन्डिस हो रहा है, स्प्लीनोमेगैली हो रही है, एसाइटीज हो रही है, serum A L T, A S T, alkaline phosphatase और बिलीरुबिन सारे एलिवेटेड हैं। लिवर बायोप्सी के ऊपर हमें अल्कोहलिक हेपेटाइटिस मिल रहा है विद मेलरी बॉडीज। ये जो साइटोप्लाज्मिक स्ट्रक्चर हमें नजर आ रहे हैं जिसमें हमें इंटरवोवन बंडल्स नजर आते हैं फॉलोइंग प्रोटीन्स के, इसमें इंटरमीडिएट फाइलामेंट्स होते हैं। जो साइटोप्लाज्मिक स्ट्रक्चर्स हमें नजर आते हैं जिसमें हमें इंटरवोवन बंडल्स होते हैं इंटरमीडिएट फाइलामेंट्स के। साइटोप्लाज्मिक स्ट्रक्चर्स के अंदर में जो ये जो साइटोप्लाज्मिक स्ट्रक्चर्स हमें नजर आते हैं इसमें आपका बेसिकली इंटरमीडिएट फाइलामेंट के ही इंटरवोवन बंडल्स होते हैं।